नमस्कार दोस्तों, India Strikes चैनल पर आपका स्वागत है। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं USA में जो गतिविधियां हो रही हैं भारत को लेकर, उसके बारे में, और उसमें विकास करके प्रधानमंत्री मोदी जी के खिलाफ और NSA Ajit Doval जी के खिलाफ जो गतिविधियां हो रही हैं उसके ऊपर चर्चा करेंगे, और साथ ही में ये गतिविधियां क्यों हो रही हैं उसको एनालाइज करेंगे, और ये गतिविधियां खालिस्तानियों के पास ही क्यों करवाई जा रही है उसको भी समझने की कोशिश करेंगे। शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशंस और इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो कल खबर निकल कर आई वो ये थी कि न्यूयॉर्क की सदर्न डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने एक समन्स जारी किए हैं PM Narendra Modi जी और NSA Ajit Doval जी के खिलाफ, जिसमें यह बताया गया कि उन लोगों ने Gurupatwant Singh Pannun की हत्या करने की प्लानिंग की थी। ये जो पर्टिकुलर कंप्लेन है वो फाइल की गई थी none other than designated terrorist by India Gurupatwant Singh Pannun, जो कि एक Khalistani कंजर है। अब कंजर क्या है? तो कंजर is basically a prostitute, और उसको प्रोस्टिट्यूट हम क्यों बुला रहे हैं? तो जैसे कोई भी और Khalistani हो जो पैसा फेंकने पर नाचता है, उसी तरह से Gurupatwant Singh Pannun भी पैसा फेंकने पर, CIA के पैसा फेंकने पर नाचता है। उसी के चलते वो बेसिकली मुजरा कर रहा है, और उसी मुजरे का एक पार्ट है, उसी परफॉर्मेंस का एक पार्ट है ये पर्टिकुलर कंप्लेंट। मजेदार बात यह है कि वहां की डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, सदर्न न्यूयॉर्क की डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने PM Narendra Modi जी और NSA Ajit Doval जी के खिलाफ समन्स जारी किए हैं। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट बेसिकली कोर्ट की जो हायरार्की होती है उसमें बहुत ही नीचे आता है, और उसी के चलते उन लोगों का जो ज्यूरिसडिक्शन है वो एक बहुत ही लिमिटेड एरिया में भी, पूरे यूएस के लिए नहीं लेकिन यूएस के भी एक बहुत ही लिमिटेड एरिया के लिए सीमित रह जाता है। तो उसी के चलते ये जो particular complaint first of all accept की गई है वो ही टोटली नॉनसेंस है, और साथ ही में ये जो समन्स जारी किए गए हैं वो भी it is nothing more than just a witch hunt. वो सिर्फ नरेंद्र मोदी जी और NSA Ajit Doval जी के खिलाफ एक नैरेटिव क्रिएट, भारत के खिलाफ एक नैरेटिव क्रिएट करने के लिए एक ड्रामा क्रिएट किया गया है, एक मुजरा चालू किया गया है। चालू किया है none other than Gurupatwant Singh Pannun, जो कि हर आए दिन कुछ ना कुछ गतिविधियां करते रहता है, अनर्गल स्टेटमेंट्स देते रहता है। तो उसी ने ये एक और गतिविधि की है, एक और न्यूज में, खबरों में बने रहने के लिए और CIA से पैसे लेकर मुजरा करते हुए एक और परफॉर्मेंस एग्जीक्यूट किया है, जिसी के स्वरूप में ये समन्स निकल कर आए हैं PM Narendra Modi जी और NSA Ajit Doval ji, ex RNW chief और उन लोगों के। तो बेसिकली उन लोगों के जुरिस्डिक्शन के बाहर है। पूरा हियरिंग भी करना, इसके लिए स्पेसिफिकली एक आईसीजे बनाई गई है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, जहां पर एक देश की सरकार दूसरी देश की सरकार के ऊपर केस कर सकती है, जिस तरह से साउथ अफ्रीका ने इसराइल के ऊपर किया।
लेकिन वहां की वो सुप्रीम कोर्ट है, टॉप कोर्ट है, एपेक्स कोर्ट है या फिर इस प्रकार के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, उनके पास इस प्रकार के कोई भी प्रोविजंस अवेलेबल नहीं है कि वे लोग भारत की सरकार के खिलाफ और भारत के जो राष्ट्रीय सलाहकार है, जो ऑफिसर्स है, गवर्नमेंट ऑफिसर्स है, उन लोगों के खिलाफ कोई भी कार्यवाही कर पाए। तो ये एक बेसिकली फार्स है, एक सिर्फ एक छलावा है जो एक क्रिएट किया गया है नैरेटिव बनाने के लिए, जिसको कई सारे लोगों ने कंज्यूम भी किया, कई सारे लोगों ने इसके ऊपर बहुत सारी बातें भी की, लेकिन इसके पीछे की जो सच्चाई है वो कुछ अलग है। तो कल एक और घटना हुई यूएस के पपेट स्टेट कनाडा में, जहां पर खालिस्तानियों ने वैंकूवर में एक रैली निकाली जिसमें नरेंद्र मोदी जी को कैदी के कपड़े पहनाकर खींचा गया, उनकी जो एफीजी है उसको खींचा गया, उनके पुतले को खींचा गया और साथ ही में भारत के झंडे को अपमानित भी किया गया। अब वहां पर ये फ्रीडम ऑफ स्पीच के अंदर में आता है, तो इसके चलते ना ही वहां की सरकार ने और ना ही वहां की जो सिक्योरिटी एजेंसीज हैं उन्होंने कोई भी कदम उठाया और ना ही उन लोगों को रोका। तो इससे आप समझ सकते हैं कि वहां का जो एनवायरनमेंट है, चाहे वो कनाडा का ले लीजिए या USA का ले लीजिए, वो किस तरह का है, उन लोगों के जो इंटेंशंस है और उन लोगों की जो सोच है भारत को लेकर वो किस तरह की है, क्योंकि इस प्रकार की जो गतिविधियां हो रही हैं जहां पर दो देशों के बीच में इश्यूज खड़े हो सकते हैं, ऐसी गतिविधियों को परमिशन दी जाती है और उसके खिलाफ कोई भी एक्शन नहीं लिया जाता। तो ये एक उन लोगों को प्रमोट करने का, उनको एंडोर्स करने का, उनको ग्लोरीफाई करने का एक मामला निकल कर आता है। अब ये नरेंद्र मोदी जी हैं, सिर्फ इसलिए हम लोग इसको कंडेम नहीं करते हैं, इसके खिलाफ आवाज नहीं उठा रहे हैं। जब प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी, उनकी जो एफिजीज निकाली गई थी और उनके असैसिनेशन को एंडोर्स किया गया था, प्रमोट किया गया था, उनको खुलकर दिखाया गया था एक प्रोसेशन निकालकर, उस समय भी हम लोग यही बात कह रहे हैं कि भारत के किसी भी मंत्री या भारत के इंटरनल मैटर में किसी भी बाहरी व्यक्ति को बोलने का कोई भी अधिकार नहीं है, चाहे वो इंदिरा गांधी हो, चाहे वो राहुल गांधी हो, चाहे वो प्रधानमंत्री मोदी हो या कोई भी अन्य भारत का नेता हो। तो उन लोगों के खिलाफ बाहर की किसी भी एजेंसी को कोई भी टिप्पणी करने का या फिर किसी भी प्रकार का इंटरफियरेंस करने का या इस प्रकार से वायलेंस को एंडोर्स करने का, बेसिकली ये वायलेंस को एंडोर्स करता है, क्योंकि वो जो रैली वैंकूवर में निकाली गई थी उसमें प्रधानमंत्री मोदी जी का पुतला निकाला गया था, उसको लिंच करते हुए भी लोग ये Khalistani कंजर, ये Khalistani प्रोस्टिट्यूट वेश्याएं दिखाई पड़ी थी। तो उसी के चलते इस प्रकार की एक्टिविटीज को वहां पर बढ़ावा दिया जा रहा है। अब ये चीजें अभी क्यों हो रही हैं और एक साथ क्यों हो रही हैं, तो इसकी वजह ये कि प्रधानमंत्री मोदी जी कल USA में है और उनका अलग अलग जगहों पर प्रोग्राम है, वो यूएनजीए में भी जाएंगे और अलग अलग जगहों पर रैलीज को भी एड्रेस करेंगे और साथ ही में वो डोनाल्ड ट्रंप को भी मिलने वाला है। अब ये डोनाल्ड ट्रंप यूएस का जो एस्टेब्लिशमेंट है, जो कि यूएस में सत्ता को कंट्रोल करता है, पावर होल्ड करता है, एक्चुअल पावर होल्ड करता है, उसके खिलाफ है, जिसको डीप स्टेट, गहरा राज्य, सीक्रेट सोसाइटी, इल्यूमिनाटी अलग अलग नामों से पुकारा जाता है, उनके खिलाफ है। वो नहीं चाहता है कि ऐसा कोई भी व्यक्ति जो सरकार में नहीं है वो वहां की पावर को होल्ड करे, वो वहां के लोगों को नचाए और अपने हिसाब से वहां पर सत्ता चलाए और पूरे देश में उन्माद फैलाए। तो उन लोगों के ऐसे एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ डोनाल्ड ट्रंप है और नरेंद्र मोदी जी उस डोनाल्ड ट्रंप के साथ जाकर मिलने वाले हैं। अब मोदी जी की भी जो छवि है, जो इमेज है, वो कुछ उसी प्रकार की है कि वो भी ऐसे किसी भी एस्टेब्लिशमेंट को फलने फूलने नहीं देना चाहते हैं, वो अपने वहां पर भारत में इंटरफियर नहीं करने देना चाहते हैं। और सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि वो पूरी दुनिया में ऐसे जो एस्टेब्लिशमेंट्स हैं जो पूरी दुनिया में उन्माद मचाते हैं और अपनी सत्ता चलाना चाहते हैं, दो लोगों को अपने कंट्रोल में रखना चाहते हैं, उन लोगों की एक्टिविटीज को वो पूरी दुनिया में अलग अलग जगहों पर अलग अलग तरीके से चैलेंज कर रहे हैं। तो अगर वहां पर डोनाल्ड ट्रंप आ जाता, जिसके चांसेस हैं, लेकिन अगर यूएस इलेक्शन रिग किए जाए तो होने वाला है विदाउट अ डाउट, उसकी एक्टिविटीज ऑलरेडी हो गई हैं, तो उसके चलते डेमोक्रेट्स वापस सत्ता में आ जाएंगे, लेफ्ट लिबरल्स वापस सत्ता में आ जाएंगे और ये जो गतिविधियां पूरी दुनिया में हो रही हैं वो वापस कंटिन्यू होने लगेंगी। तो उसी के चलते नरेंद्र मोदी वहां पर डोनाल्ड ट्रंप से मिलने वाले हैं और भारत में भी इस प्रकार के अपोजिशन लीडर से यूएस के जो पपेट्स थे, जो यहाँ पर डिप्लोमेट के तौर पर बिठाए गए हैं, वो मिले थे। तो उसी के सामने उसी को काउंटर करते हुए वहां पर डोनाल्ड ट्रंप को नरेंद्र मोदी जी मिलने वाले हैं। इस प्रकार की बातें चल रही हैं। तो ये भारत का एक काउंटर है जो भारत ने प्रेजेंट किया है कि अगर आप हमारे वहां पर कुछ कर सकते हैं तो हम भी आपके वहां पर कुछ कर सकते हैं। तो उसी को रोकने के लिए और नरेंद्र मोदी जी की, NSA Ajit Doval की और भारत की मूवमेंट को USA में कंट्रोल करने के लिए इस प्रकार के Khalistani कंजरों के पास से एक्टिविटीज करवाई जा रही हैं, ताकि नरेंद्र मोदी जी और उनकी जो टीम वो इन सब चीजों में उलझी रहे या फिर प्रेशर में आकर ऐसी कोई भी एक्टिविटी ना करे जिससे जो सीक्रेट सोसाइटी है, डीप स्टेट है, एस्टेब्लिशमेंट है, CIA है, उनके जो प्लान्स है उसमें खलेल पहुंचे, उसमें बाधा पहुंचे। तो उसी के लिए CIA के थ्रू वहां की जो सीक्रेट सोसाइटी है उसने पैसे दे खालिस्तानियों को मुजरा करवाना स्टार्ट कर दिया है कनाडा में एज वेल एज USA. तो उसी के ऊपर ये गतिविधियां हो रही हैं। बेसिकली इसके अलावा और कोई भी रीजन नहीं है। अब Khalistani ही क्यों, तो उसका रीजन ये है कि पाकिस्तानियों के पास से भी इस प्रकार की गतिविधियां करवाई जा सकती थी, भारत में हमले बढ़ाए जा सकते थे, लेकिन हाल में पाकिस्तान यूएस के कंट्रोल में नहीं है, वो चाइना की गोद में जाकर बैठा है, तो उसी के चलते वो यूएस के कंट्रोल में नहीं है, वो यूएस की बात नहीं मान रहा है, तो उसी के चलते वे लोग भारत में पाकिस्तान के थ्रू कोई भी गतिविधि हाल में नहीं करवा पा रहे हैं, जिसके चलते वे लोग पाकिस्तान को ब्रेक करने की कोशिश और प्लानिंग ऑलरेडी कर रहे हैं। तो उसी के सामने उनके पास दूसरा काउंटर क्या है नरेंद्र मोदी जी को कंट्रोल करने का और भारत के जो डिप्लोमेट्स हैं उनकी जो मूवमेंट्स हैं उनको कंट्रोल करने का, USA में एटलीस्ट खास करके, और यूएस के जो पपेट कंट्रीज हैं उन कंट्रीज में खास करके, तो वहां पर है ये Khalistani कंजर जो पैसा लेकर कहीं पर भी मुजरा कर लें। तो बेसिकली उसी के लिए ये सब गतिविधियां करवाई जा रही हैं। This is nothing more than just a pressure tactic जो वहां पर क्रिएट की जा रही है, लेकिन इससे टके का भी कोई भी फर्क भारत सरकार को ना ही भारत को पड़ने वाला है। इनफैक्ट हकीकत पे यह होगा कि भारत में से ये प्रेशर क्रिएट होगा नरेंद्र मोदी जी के ऊपर कि अगर आप पन्नू को असैसिनेट करवाना चाहते ही हैं तो करवा क्यों नहीं देते। रीजन उसके पीछे का ये है कि Pannun is basically an entertainment piece, वो एक मीम बन गया है in recent times. So due to that Pannun को जिंदा रखना भारत के हित में है, खास करके जो भारत की मीम इंडस्ट्री है उन लोगों के भी हित में है। तो उसी के चलते पन्नू को जिंदा रखा गया है और CIA को यह बताया जाता है कि हमको पता है कि पन्नू आप लोगों की कंचर है, आप लोगों की प्रोस्टिट्यूट है, आपकी वेश्या है और आपके कहने पर ही नाचती है वहां पर, इसीलिए हम लोग उसको ज्यादा सीरियसली नहीं लेते हैं, because he can just talk all bark and no bite. वो सिर्फ भौंक सकता है, कुछ कर नहीं सकता। तो उसी प्रकार से ये पूरी गतिविधियां वहां पर यूएस में हो रही हैं और आने वाले दिनों में होने वाली हैं। जब तक नरेंद्र मोदी जी वहां पर रहेंगे तब तक ये सब चीजें होती रहेंगी। सो डोंट गेट स्ट्रेस्ड. इसको लेकर भारत सरकार भी कोई प्रेशर नहीं ले रही है और हम लोगों को भी कोई प्रेशर या स्ट्रेस इसको लेकर नहीं लेना चाहिए। बेसिकली एक मुजरा ऑर्गेनाइज किया गया है, सिट बैक एंड एंजॉय। आपको ये खबर कैसी लगी और आप क्या सोचते हैं इसके बारे में, ये हमें कमेंट में जरूर बताएं। आप खालिस्तानियों के बारे में क्या सोचते हैं ये भी हमें कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको इस प्रकार के एनालिसिस और हकीकतें मिलती रहें। मिलेंगे अगली खबर में, तब तक के लिए जय हिंद, हर हर महादेव।